So friends, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की अपनी इस बेहतरीन वीडियो को। अगर आप भी इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो तो बस इस वीडियो का एंड तक देखते रहना। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोल रही है अपनी एक दोस्त से, पास में एक नया रेस्टोरेंट खुला है, चलो चेक करके आएँ। इस इंग्लिश में बोलेंगे a new restaurant has opened nearby, let's go and check it out. A new restaurant has opened nearby, let's go and check it out. कह रही कि पास में एक नया रेस्टोरेंट खुला है, चलो चेक करके आएँ। अब इसे थोड़ा अगर हम एडवांस इंग्लिश में बोला बोलें तो हम कहेंगे there is a new restaurant that has just opened nearby, let's go and give it a try. हम बोलेंगे let's go and give it a try. इसका मतलब है चलो चल के उसे ट्राई करें, चेक करके आएँ। There is a new restaurant that has just open nearby, let's go and give it a try. सुना है उस रेस्टोरेंट का खाना बहुत अच्छा है। इंग्लिश में हम बोलेंगे सुना है। इसके लिए हम कह सकते हैं कि I have heard that the food at that restaurant is excellent. I have heard that the food at that restaurant is excellent. यानी सुना है कि उस रेस्टोरेंट का खाना बहुत अच्छा है। या हम ऐसे भी कह सकते हैं, ये थोड़ा ज़्यादा एडवांस हो जाएगा, I have come across many positive reviews about the restaurant's food. I have come across, I have come across का मतलब है कि मैंने लोगों से, मतलब मैं ऐसे लोगों से मिली हूँ जिन्होंने मुझे बताया है, पॉजिटिव रिव्यू दिया है, किसका, रेस्टोरेंट का। तो I have come across many positive reviews about the restaurant's food, यानी सुना है उस रेस्टोरेंट का खाना बहुत अच्छा है। ये एडवांस में था, इसका जो बेसिक है मतलब बिल्कुल सिंपल है, जो आप बोल सकते हो, आप कह सकते हो कि I have heard that the food at that restaurant is excellent. अगर आप किसी ऐसे बंदे से बोल रहे हो जिसकी इंग्लिश ज़्यादा अच्छी है तब आप इसका यूज़ कर सकते हो। वैसे अभी हमारे पास करने के लिए कुछ काम भी तो नहीं है, तो यहाँ पे किसी कंपनी में काम कर रहे हैं, कह रही है कि अभी तो फिलहाल हमारे पास कुछ काम भी नहीं है। Anyway we don't have any work to do right now. Anyway we don't have any work to do right now. वैसे अभी हमारे पास करने के लिए कुछ काम भी नहीं है। ऐसे बोल सकते हैं कि anyway we don't have any tasks to complete at the moment. Anyway we don't have any tasks to complete at the moment. यहाँ बैठे बैठे बोर होने से अच्छा थोड़ा बाहर घूम आते हैं। इंग्लिश में बोलेंगे इट्स बेटर। यहाँ से शुरुआत होगी, it's better to step out for a while. It's better to step out for a while than getting bored sitting here. It's better to step out for a while than getting bored sitting here. यहाँ बैठे बैठे बोर होने से अच्छा है थोड़ा बाहर घूम के आते हैं। यहाँ हम ऐसे बोलेंगे it's better to take a short stroll outside. Stroll मतलब टहलना है ना। It's better to take a short stroll outside, बेहतर है कि हम थोड़ा बाहर टहलें, than to get bored sitting here. यहाँ बैठे बोर होने से अच्छा। कहने का वही मतलब है कि it's better to take a short stroll outside than to get bored sitting here.
या हम इसको रादर देन का यूज़ करके बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमारे हमें यूज़ करना होगा बजाय। जैसे कि यहाँ बैठे बैठे बोर होने की बजाय अच्छा है थोड़ा बाहर घुमाते हैं। तो यहाँ पर हमने कहा है कि बजाय, इसके लिए हम बोलेंगे rather than getting bored sitting here, यानी आप बैठे बैठे बोर होने की बजाय, rather than getting bored sitting here it's nicer to go for a little walk outside. It's nicer to go for a little walk outside. Rather than getting bored sitting here, it's nicer to go for a little walk outside. यहाँ बैठे बैठे बोर होने के बजाय अच्छा है थोड़ा हम बाहर घूम के आ जाते हैं। तुम पैसों की चिंता मत करो, बिल मैं पे कर दूंगी। यह उस रेस्टोरेंट में ले जा रही है, कह रही है कि तुम इसकी चिंता मत करो कि बिल देना पड़ेगा खाने का, उसकी ख्याल मैं रख लूँगा। कहने के मतलब इसका कि बिल मैं पे कर दूंगी। Don't worry about the money, I will take care of the bill. देखो I will pay the bill भी कह सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा एक बिल्कुल बेसिक हो गया है ना। लेकिन अगर हम थोड़ा सही सही से बोलें कि भाई बिल तो मैं पे कर दूंगा, हमारे कहने का मतलब है कि जो बिल का है उसकी चिंता मत करो, वो मैं दे दूंगा, उसका ख्याल मैं रख लूंगा। तो इस तरीके से हम बोलेंगे I will take care of the bill. Don't worry about the money, I will take care of the bill, यानी पैसों की चिंता मत करो, बिल मैं पे कर दूंगी। या आप ऐसे बोल सकते हो put your money worries aside, यानी पैसों की जो अपनी चिंता है उसे एक तरफ रख दो, ख़त्म करो। Put your money worries aside, I will pay the bill. Put your money worries aside, I will pay the bill. I will pay the bill, मैं पे कर दूंगी। या इससे बेहतर क्या है, I will take care of the bill. Next देखते हैं, माफ़ करना मैं तुम्हारा फ़ोन उठा नहीं पाई। इसने इसे कॉल की होगी, फ़ोन किया होगा, लेकिन ये बिजी थी तो इसी वजह से उठा नहीं पाई, तो माफ़ी मांग रही है। अब दो तरीके हैं इसे कहने के। हम कह सकते हैं कि I am sorry I couldn't pick up your phone, I am sorry I couldn't pick up your phone. ये तो है बेसिक, हम अपने दोस्त या रिश्तेदारों से किससे बोल रहे हैं जिनसे हम आमतौर पर, लेकिन अगर कोई सीनियर है हमारा वर्क प्लेस पे, जहाँ पर हमें बिल्कुल फॉर्मल इंग्लिश बोलनी है, तो हम बोलेंगे I apologise for not being able to answer your call. I apologise for not being able to answer your call. यहाँ पे भी कहने का मतलब है कि मैं अपोलोजाइज, मा-, माफ़ी मांगती हूँ कि मैं तुम्हारा फ़ोन नहीं उठा पाई। I apologise for not being able to answer your call. लेकिन अगर आपको ऐसे दोस्त दोस्त में बोलना है, आपको I am sorry I couldn't pick up your phone. दरअसल जिस वक्त तुमने फ़ोन किया था तब मेरा फ़ोन चार्जिंग पर लगा हुआ था और मैं नहा रही थी। दो तरीके बताऊंगा इसे बोलने के, बड़ा सेंटेंस है, थोड़ा ध्यान से देखना। Actually at the time you called, यहाँ पे कह रही है कि एक्चुअली जिस वक्त तुमने कॉल की थी, actually at the time you called my phone was plugged in for charging. जो मेरा फ़ोन था वो प्लग्ड इन था चार्जिंग के लिए, यानी चार्जिंग पे लगा हुआ था। And I was in the middle of taking a shower. यहाँ पे टेकिंग अ शावर का मतलब नहाने से है, और मैं उस वक्त नहा रही थी, यानी नहाने के बीच में थी। कहने का मतलब है मैं नहाने के प्रोसेस में थी, नहा रही थी उस वक्त। Actually At the time you called, my phone was plugged in for charging and I was in the middle of taking a shower. हम plugged in का यूज़ करे बिना भी इसको बोल सकते हैं। हम ऐसे कह सकते हैं कि in fact when you called my phone was on charging and I was taking a shower. यहाँ हमने इसे काफ़ी शॉर्ट कर दिया। इनफैक्ट या एक्चुअली बोलेंगे, एक्चुअली दरअसल, when you called, जब तुमने कॉल की थी, my phone was on charging, मेरा फ़ोन जो चार्जिंग पे था, and I was taking a shower, और मैं नहा रही थी। जैसे ही मैंने अपना फ़ोन चेक किया और तुम्हारी मिस्ड कॉल्स देखी। ऐसे होता है ना कि जब हम आते हैं फ़ोन चेक करते हैं किसी की मिस कॉल आई हुई है तो बता रही कि as soon as I checked my phone I saw your missed calls. As soon as I checked my phone I saw your missed calls. तो मैंने तुम्हारी मिस कॉल देखी। या हम बोलेंगे once I checked my phone I saw you had called me. देखो दो ही बात कहेंगे कि जब मैंने फ़ोन चेक किया तो मैंने तुम्हारी मिस कॉल देखी, या जब मैंने फ़ोन चेक किया तो मैंने देखा कि तुमने मुझे कॉल कर रखी थी, यानी तुमने मुझे कॉल की थी, है ना। Once I checked my phone I saw you had called me. मैंने तुम्हारी मिस्ड कॉल देखकर तुरंत तुम्हें फ़ोन किया। After seeing your missed calls I immediately called you. After seeing your missed calls I immediately called you, यानी तुम्हारी मिस कॉल देख के मैंने तुम्हें तुरंत कॉल किया। या हम कहेंगे upon noticing your missed calls, यानी जैसे मैंने फ़ोन चेक किया तो तुम्हारी मिस कॉल नोटिस की, तो अपॉन, है ना, आफ्टर की जगह आप यहाँ अपॉन का यूज़ कर सकते हो। Upon noticing your missed calls, यानी तुम्हारी मिस मिस कॉल चेक करने के बाद, देखने नोटिस करने के बाद, I quickly dialled your number, मैंने तुरंत तुम्हारा नंबर मिलाया। देखो यहाँ पर भी कॉमन सी बात है, जब भी हम किसी की मिस कॉल देखते हैं तो हम बोलेंगे कि मैंने तुम्हारा नंबर मिलाया या मैंने तुम्हें कॉल की। तो यहाँ पर हमने बता दिया कि आई इमीडिएटली कॉल्ड यू, हम बता रहे हैं कि I quickly dialled your number. Upon noticing your missed calls I quickly dialled your number. जब मैंने तुम्हें कॉल की शायद तुम किसी से बात कर रहे होंगे क्योंकि तुम्हारा नंबर व्यस्त जा रहा था। इंग्लिश में हम बोलेंगे when I called you maybe you were talking to someone else because your number was busy. When I called you, जब मैंने तुम्हें कॉल की, maybe you are talking to someone else, शायद तुम किसी और से बात कर रहे थे, because your number was busy, क्योंकि जो तुम्हारा नंबर था वो व्यस्त जा रहा था, बिजी जा रहा था। थोड़ा एडवांस में हम कह सकते हैं कि perhaps you are engaged in a conversation with someone else, शायद तुम किसी चीज़, किसी से बातचीत करने में लगे हुए थे। यहाँ पर हम थोड़ा इंगेज्ड इनका यूज़ कर रहे हैं। Perhaps you were engaged in, यानी तुम लगे हुए थे शायद a conversation with someone else, किससे बातचीत करने में। When I called you, जब मैंने तुम्हें कॉल की, because your number was busy, क्योंकि तुम्हारा नंबर बिजी जा रहा था। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो के सारे सेंटेंस बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हैं, तो कोशिश करना कि आप इनका स्क्रीनशॉट्स ले लो या लिख लो कहीं, क्योंकि अगर आप इनकी बार बार प्रैक्टिस करोगे तो प्रैक्टिस करने से क्या होता है, बार बार देखने से कि खुद ही ना खुद खुद ब खुद स्ट्रक्चर हमारे दिमाग में बनने लगते हैं, इस तरह के सेंटेंस हम बनाने लगते हैं। लेकिन ये तभी होगा जब आप प्रैक्टिस करते रहोगे। ज़रूरी नहीं है कि कोई आपके पास नहीं है, आप खुद भी कर सकते हो, रोज़ इनकी प्रैक्टिस कर लो, इन्हें रिपीट करते रहो। इस तरह के सेंटेंस जो भी आपको लगे कि हाँ ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसी को आप अपना राइट डाउन कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। Thank you so much for watching this video friends.